क्या film में dikhaya jayega Adheera का past? Kahan se शुरू होगी KGF 3? हेलो, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है Bollygrad Studios में और मैं हूं आपके साथ अनुष्का त्यागी। भाई Prashanth नील के बनाए हुए KGF यूनिवर्स की खासियत ये है कि इस सीरीज के हर एक किरदार पर एक पूरी की पूरी film बनाई जा सकती है। भले ही रॉकी भाई का किरदार इस film का मेन कैरेक्टर है, लेकिन दोस्तों इस film के बाकी के किरदार भी स्टोरी के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। और यही तो खास बात है साउथ फिल्मों की, जिसमें हर एक किरदार को पूरी अहमियत दी जाती है। वैसे ही दोस्तों KGF 2 का किरदार था Adheera, जिसे संजय दत्त ने काफी अच्छे से निभाया था और रॉकी को कड़ी टक्कर भी दी थी। हालांकि दोस्तों KGF 2 में Adheera का कैरेक्टर तो क्लोज हो गया, लेकिन उसके पास के बारे में हम सिर्फ इतना ही जानते हैं कि उसने विकिंग्स की ट्रेनिंग ली और वो अपने भाई के साथ लॉयल था। और जब गरुड़ा ने उस पर हमला कराया तो सभी को ऐसा लगा कि Adheera मर चुका है, लेकिन दोस्तों वो जिंदा था और गरुड़ा के मरने के बाद KGF में आया। पर इन सालों में Adheera कहाँ था, क्या कर रहा था और उसने अपनी इतनी बड़ी आर्मी कैसे बना ली? दोस्तों ये हम नहीं जानते और पॉसिबल है कि KGF Chapter 3 में Adheera के पास के बारे में दिखाया जाए और वो जहां रहा इतने साल और जो लोग उसे भगवान की तरह पूजते थे उनमें से कोई तो ऐसा होगा जो कि रॉकी से Adheera की मौत का बदला लेने के लिए जरूर आएगा। ये थ्योरी काफी इंटरेस्टिंग है और इसका अगर एक हिस्सा भी सही होता है तो दोस्तों KGF Chapter 3 देखते वक्त थिएटरों में ऑडियंस काफी शौक और सरप्राइज दोनों ही होने वाली है। जैसे कि दोस्तों हम सब जानते ही हैं कि KGF 3 में रॉकी के इंटरनेशनल क्राइम्स के बारे में बताया जाने वाला है, लेकिन film की शुरुआत कहां से होगी? क्योंकि KGF 2 के एंड में तो रॉकी समुद्र में डूब गया था और रमिका सेन को नोटिस मिला था। इस पर से दोस्तों दो ओपनिंग सीन से KGF 3 की शुरुआत हो सकती है। पहला तो रमिका सेन को जब रॉकी के इंटरनेशनल क्राइम्स के नोटिस मिला तब वो सभी देशों को ये जवाब भेजती है कि रॉकी is dead और इसलिए ये केस वहीं खत्म हो जाता है और पूरी दुनिया ये जान जाती है कि रॉकी मर चुका है। लेकिन यहाँ प्लॉट ट्विस्ट तब आता है जब रमिका सेन को ये खबर मिलती है कि रॉकी मरा नहीं बल्कि जिंदा है और अब ऐसे में रमिका क्या करेगी ये देखने वाली बात होगी। और दोस्तों अगर हम बात करें दूसरी पॉसिबिलिटी की तो KGF 3 की शुरुआत हो सकती है इनायत खलील के साथ, जो इस बार रॉकी को धोखा देने वाला है। इनायत खलील को जब ये पता चलता है कि रॉकी मर चुका है तब उसे विश्वास नहीं होता और इसलिए वो एक दूसरे ताकतवर इंटरनेशनल गोल्ड माफिया से हाथ मिलाता है, जो एक नया किरदार होगा film का। और फिर ये दोनों रॉकी के बारे में पता लगाने की कोशिश करते हैं और इन्हें भी पता चलता है कि रॉकी जिंदा है। और दोस्तों इसके बाद हमें रॉकी की एंट्री दिखाई जा सकती है। ये दोनों ही पॉसिबिलिटीज ऑन पॉइंट है। आपके हिसाब से इन दोनों में से कौन सी ओपनिंग ज्यादा सूटेबल है? Do let us know in the comment section. इसी के साथ मैं अनुष्का त्यागी लेती हूँ आपसे इजाजत। बने रहिए, देखते रहिए Bollygrad Studios को। हमारी आज की राइटर है मनीषा विधानी।